भोजपुरी में एक कहावत है कि कहले बिना कहनी भुलाइल बा। ये कहावत आजकल भारत की राजनीतिक परिस्थितियों और घोटालों को लेकर बड़ी सटीक बैठती है। वो इसलिए क्योंकि अब बड़े बड़े लंबे चौड़े घोटाले हो जाते हैं, लेकिन उसकी कहानी कोई कहता नहीं है। कहेगा भी कौन? जिसका काम है सत्ता से सवाल पूछना, वो सत्ता की जूतियां सीधे करने में लगा है। जी हाँ, CAG ने अपनी रिपोर्ट में ललित कला अकादमी में गंभीर वित्तीय अनियमितताओं की जानकारी दी है। वित्तीय अनियमितता यानी कि पैसे का झोल झाल। पैसा किसका? आपका। क्या है ये पूरा मामला, विस्तार से बात करेंगे। इसके साथ ही इस परिवार की बात होगी जहां पर पति, पत्नी और मां ने एक साथ जहर खा लिया और वीडियो शूट करके वायरल कर दिया है। और अंत में बात करेंगे यूपी के रामराज्य के उस खबर की जहां पर निहायत ही शरीफ और सामाजिक लोगों ने रामराज्य को स्वर्ण मुकुट पहनाने के लिए दिन रात की मेहनत करके खुदाई की और एक किलो आठ सौ ग्राम यानी पौने दो किलो यानी कि लगभग एक करोड़ का सोना जमीन से निकाला है। ये खबर बहुत ही दिलचस्प है, ध्यान से सुनिएगा। मगर वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि यदि आपको हमारा काम पसंद आता है तो पेज को फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। इसके साथ ही इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप हमारी आर्थिक सहायता करें ताकि भारत को खबर घोटू मीडिया से निजात दिलाई जाए, जो जनता की खबरें घोट जाती है और कुछ लोगों की आरती उतारने में चौबीस घंटा गुजार देती है। हम सभी को मालूम है कि देश में मीडिया के नाम पर अब सिर्फ सोशल मीडिया ही बचा है, कब तक बचा रहेगा मालूम नहीं है। इसीलिए आपसे अनुरोध है कि स्वतंत्र मीडिया संस्थानों की आर्थिक सहायता करें, उन्हें मजबूत करें। सबसे पहले इस दुखद खबर पर ध्यान दीजिए। सिक्किम में सेना के काफिले का एक ट्रक खाई में गिर गया, जिससे 16 जवानों की मौत हो गई। उनमें से 4 जवान यूपी के भी थे। मगर इससे भी बड़ी दुख की बात यह है कि इन जवानों की मौत का उस तरह से जलसा नहीं निकाला जा रहा है जिस तरह से चुनाव से पहले, खासकर 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले पुलवामा वाली घटना के बाद हुआ था। प्रधानमंत्री मोदी ने इस घटना पर संवेदना व्यक्त की है, मगर शवों को दिल्ली ले जाकर फोटोबाजी नहीं हुई 2019 की तरह। इन तस्वीरों को जरा ध्यान से देखिए। सेंटा क्लॉज का पुतला बनाकर कुछ लोग उसे पीट रहे हैं, क्रिसमस का विरोध कर रहे हैं। जरा सोचिए, यदि इसी तरह का विरोध दुनिया भर के देशों में भारतीय त्योहारों का होने लगे, खासकर पश्चिमी देशों में जहां पर क्रिश्चियन ज्यादा रहते हैं, तो क्या होगा? इन खलिहर मूर्खों को यह मालूम भी नहीं है कि अपनी छोटी सी राजनीतिक महत्वाकांक्षा के लिए ये देश का कितना बड़ा नुकसान कर रहे हैं। दुनिया भर में हमारे देश की जो पहचान है उसको कितनी गंभीर चोट पहुंचा रहे हैं। ऐसा क्यों है कि जब दुनिया के किसी देश में किसी भी कोने में हिंदू त्योहारों को मनाया जाता है तो हम छाती फुलाते हैं कि देखो दुनिया वाले हमारे त्यौहार मना रहे हैं, मगर जब भारत में अन्य धर्मों के लोग अपना त्यौहार मनाते हैं तो हम उसका विरोध कर रहे हैं, गालियां दे रहे हैं। अब बात करते हैं CAG की उस रिपोर्ट की जिसने ललित कला अकादमी में बहुत सारी अनियमितताओं की जानकारी दी है। इस रिपोर्ट को the wire ने प्रसारित किया है। डिस्क्रिप्शन में हमने उसका लिंक दे दिया है, आप चाहें तो वहां जाकर विस्तार से पढ़ भी सकते हैं। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि साल 2016-17 से 2021-22 के बीच सांस्कृतिक मंत्रालय के तहत आने वाले प्रतिष्ठित कला संस्थान ललित कला अकादमी में सरकार के सामान्य वित्तीय नियमों को नजरअंदाज करते हुए कई अनियमितताएं बरती गई हैं, जिसमें वाहनों को किराए पर लेना, वकीलों को हायर करना, लैपटॉप खरीदना, उसका वितरण करना, तमाम सारी चीजें शामिल हैं। इस रिपोर्ट में आरोप लगाया गया है कि अन्य निकायों को भुगतान करने में, अधिकारियों की नियुक्ति करने में और बाहरी एजेंसियों की सेवा लेने के साथ ही विदेश यात्राओं की मंजूरी देने में भी बहुत सारे नियमों को अनदेखा किया गया है। कुल मिलाकर आम भाषा में समझ लीजिए कि कैग ने आरोप लगाया है कि जरूरी नियमों को नजरअंदाज करते हुए लंबा चौड़ा झोलझाल हुआ है, मगर जनता का पैसा है, लुटता है तो लुट जाए, किसे फर्क पड़ने वाला है। एक बात और है, पूरे के पूरे गोदी मीडिया लपड़ झंडिसों में से आप देखेंगे कि कोई भी इस तरह की खबरों पर कोई चर्चा नहीं करेगा, क्योंकि उन्हें इस तरह के घोटालों की चर्चा न करने के लिए मोटा-मोटा माल दिया जाता है। इन लोगों को इतना मोटा माल मिलता है कि जिस दिल्ली में हजारों की संख्या में पत्रकार रहते हैं, जहां बड़े-बड़े टीवी स्टूडियो हैं, जहां बड़े-बड़े गोदी मीडिया के संस्थान हैं, वहीं पर विपक्ष की bharatjodoyatra गोदी मीडिया को दिखाई ही नहीं दे रही है। आपको बता दें कि bharatjodoyatra दिल्ली पहुंच चुकी है। इन तस्वीरों को देखिए, ये तस्वीरें आज सुबह के 5 बजे के आसपास की हैं। इस भीड़ को देखिए, क्या आप सोच सकते हैं कि देश का हजारों करोड़ का मीडिया इस कदर किसी का बहिष्कार कर सकता है? वहीं सरकार यदि कोई छोटा-मोटा काम भी कर दे और ना भी करे तो उसकी खबरें बन जाती हैं। 24 घंटे सरकार की वाहवाही चलती रहती है। आप यूं कह लीजिए कि वो छींक भी दें तो छप जाते हैं अखबार में, हम मर भी जाएं तो चले जाते हैं बेकार में। इस मामले पर पूर्व आईएएस सूर्य प्रताप सिंह ने लिखा है कि अडानी अंबानी चैनल्स के रिपोर्टिंग वैन कहां है? कोई उन्मादी यात्रा होती तो परियों की पंख लग जाते। अब बात करते हैं 1 करोड़ के सोने की। जी हां, ये घटना कानपुर की है। वही कानपुर जो रामराज्य में पड़ता है, यानी उत्तर प्रदेश में पड़ता है। यहां बहुत ही शरीफ और सज्जन लोगों ने बैंक रॉबरी की, यानी कि लगभग 10 फीट का सुरंग खोदकर स्ट्रांग रूम में घुसे और 1 किलो 800 ग्राम लगभग 1 करोड़ का सोना लेकर रफू चक्कर हो गए। बताया जा रहा है कि लगभग 29 लोगों ने अपना सोना जमा किया था, जिसके बदले में लोन लिया था। वो सोना अब गायब है, जांच जारी है। इन लोगों को मैंने निहायत ही सज्जन और शरीफ इसलिए कहा क्योंकि उत्तर प्रदेश से सारे अपराधी भाग चुके हैं, समझ गए ना। अब जरा इस खबर पर ध्यान दीजिए। यहां मां बेटे और पत्नी ने एक साथ जहर खा लिया और सारी घटना की रिकॉर्डिंग की। अमर उजाला ने इसे शेयर करते हुए लिखा है कि मुंबई की अभिनेत्री से परेशान एक परिवार के 3 लोगों ने जहर खा लिया। आसिफ खान नाम के इस व्यक्ति ने आरोप लगाया है कि रिमझिम दास नाम की कोई पॉर्न स्टार है मुंबई में, जो आए दिन इनसे पैसे मांगती है, जिससे परेशान होकर ये सब परिवार जहर खा रहे हैं। आप इनकी बातें सुन लीजिए, हम वीडियो नहीं दिखा सकते, सोशल मीडिया की पाबंदियां हैं।
मेरा नाम आशिक खान है और ये मेरी मम्मी और ये मेरी वाइफ है। हम लोग एक रिमझिम दास करके लड़की है जो कि मुंबई में पॉर्न स्टार है। उसने हमें इतना परेशान कर दिया है कि सुसाइड करने की धमकी देती है कि तुम मुझसे पैसे नहीं दोगे तो मैं सुसाइड कर लूंगी। मेरी शादी के टाइम पे भी उसको पैसे दिए और अभी भी पैसों की जिद कर रही है कि पैसे दो नहीं तो मैं तुझे अंदर कर दूंगी। एक बार मुंबई में तो उसने अंदर कराए 376 में, अभी थोड़े टाइम पहले उज्जैन में भी मुझे बंद करवा दिया और अब ये बोल रही है कि मैं सुसाइड कर लूंगी, तुम पैसे दो, कुछ भी करो। तो अब मैं कहाँ से पैसे लाऊं, हम लोग की कंडीशन नहीं, इसलिए हम परेशान होके जहर खा रहा है ये मेरे मम्मी और हम फैमिली पूरे ही जहर खा रहा है।
हम लोग ने जहर खा लिया एक।
आपको बता दें कि रिमझिम नाम की इस मुंबई वाली महिला ने पहले भी आसी खान पर धारा 376 यानी रेप का मामला दर्ज कराया था। जब यह आदमी बेल पर बाहर आया तो रिमझिम ने फिर से इसके ऊपर मुकदमा दर्ज करा दिया उज्जैन में। जहर खाने वाले परिवार का आरोप है कि ये लोग पहले भी रिमझिम नाम की मुंबई वाली महिला को डेढ़ डेढ़ लाख रुपए दो बार दे चुके हैं। अब वो पांच लाख रुपए की डिमांड कर रही है, जिससे परेशान होकर पूरे परिवार ने जहर खा लिया है। फिलहाल इन लोगों का अस्पताल में इलाज चल रहा है। एक बार फिर से आप सभी से अनुरोध है कि यदि आपको हमारा काम पसंद आता है तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके हमारी आर्थिक सहायता करें ताकि आपका मीडिया मजबूत हो जो आपके मुद्दों पर बात करे। इसके साथ ही फेसबुक पर फॉलो करके यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूलें। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। इन तस्वीरों को ध्यान से देखिए। सरकारी स्कूल में बच्चे प्रिंसिपल और शिक्षा मित्र के सामने खड़े होकर एक गीत गा रहे हैं। आप सबने वो गीत जरूर सुना होगा। मोहम्मद इकबाल ने 1902 में ये गीत लिखा था। गीत के बोल हैं, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। मगर इस गीत में एक लाइन आता है, मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस पर चलाना मुझको। इस लाइन से कुछ हिंदू संगठनों को दिक्कत हो गई। उन्होंने प्रिंसिपल और शिक्षा मित्र पर मुकदमा दर्ज करा दिया। फिर क्या था, यूपी सरकार के बीएसए ने प्रिंसिपल को सस्पेंड कर दिया। बताइए, अल्लाह सबसे इतनी नफरत है। कहां तो हम बोला करते थे कि अल्लाह ईश्वर तेरो नाम, सबको सन्मति दे भगवान। यह भी कहा जाता है कि सबका मालिक एक है, ईश्वर एक है, मगर ये सारी बातें नफरती चिंटुओं को समझ में नहीं आती। उन्हें तो बस असल मुद्दों से जनता का ध्यान भटकाना है। हिंदू कट्टरवादियों ने धमकी दी है कि नए साल की पूर्व संध्या पर होटलों और पब में मुस्लिम लड़के नहीं जाएंगे, क्योंकि उन्हें डर है कि हिंदू लड़कियां मुस्लिमों के साथ प्रेम में पड़ जाएंगी। जरा सोचिए, क्या ये हिंदू लड़कियों का अपमान नहीं है? क्या हर लड़की नए साल पर मुस्लिम लड़कों के साथ प्रेम में पड़ने जा रही है? और कौन किससे प्रेम करेगा, किसके साथ रहेगा, वो ये लोग बताएंगे। अंत में आप इन्हें सुनकर जाइएगा।
आज दोपहर में हमारे पाकिस्तानी दोस्त हैं, उनके साथ दोपहर का खाना खाया था, बढ़िया कबाब हलीम। तो ऐसे पठान पे चर्चा शुरू हो गई। तो मैंने कहा ये पठान को अपने बॉयकॉट गैंग खड़ा हो गया है, वो पठान फिल्म को बॉयकॉट करने की कोशिश कर रहा है। तो बोलता है अभी भाई ये 1980 के दशक में जिया के टाइम पे भी हमारे यहाँ भी ऐसे बॉयकॉट गैंग शुरू हुए थे, तभी आज हमारे देश का हाल ये है। ये जो तालिबान हुए थे ना, ये भी जिया के टाइम पे खड़ा हुआ था। जिया ने खड़े करे थे काफ़ी बॉयकॉट गैंग फर्जी मौलानाओं के साथ मिलके। तो आपका देश जो इतना खूबसूरत देश है, एक सेकुलर कंट्री है, उसमें बॉयकॉट जैसी चीज़ को बंद करवाएं। मैंने कहा यार मैं कैसे बंद करवा सकता हूँ? बोले आपकी बात नहीं कर रहा, जितने समझदार लोग हैं आपके देश में जो रह रहे हैं वो बॉयकॉट गैंग का बॉयकॉट करें, नहीं तो जो पाकिस्तान का हशर हुआ है ना वो आपके देश का हशर हो जाएगा आने वाले 20 साल में। बंदे की बात में दम है।